Hello everyone, welcome to Agri Focus. इस वीडियो में बेसिकली हम जानेंगे Rapeseed के की पॉइंट। कुछ ऐसे पॉइंट है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सो, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मस्टर्ड का हम बोटानिकल नेम करते हैं और ये इसका बोटानिकल नेम है ब्रेसिका स्पीसीज। देखिए ब्रेसिका स्पीसीज है, ये अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड है, आ, जैसे आगे चलकर हम पूरा डिस्क्राइब करेंगे। सो इसका बोटानिकल नेम अगर कंडीशन लगा कर आए कि इंडियन मस्टर्ड का क्या है या तोरई का क्या है ऐसा करके, तो वो अलग होगा। बट अगर नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया है कि बोटानिकल नेम ऑफ Rapeseed, तो ब्रेसिका स्पीसीज। सो इसकी फैमिली है ये क्रूसीफेरेसी कुल से बिलोंग करता है। चलिए इसकी ओरिजिन की बात करते हैं। देखिए इसका ओरिजिन जो है वो चाइना है और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाता है। चलिए अब जानते हैं मस्टर्ड स्पीसीज के बारे में। देखिए मस्टर्ड स्पीसीज पहला पॉइंट है ब्रेसिका ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस, जो सरसों के नाम से जानते हैं या फिर सरसों का बोटानिकल नेम भी यही है। और Rapeseed का बोटानिकल नेम होगा ब्रेसिका नैपस और ब्राउन मस्टर्ड जिसे हम इंडियन मस्टर्ड के नाम से जानते हैं, इसका होगा ब्रेसिका जुनिका। देखिए ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है क्योंकि ब्राउन मस्टर्ड क्वेश्चन है, आप डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ब्राउन मस्टर्ड को हम किस नाम से जानते हैं, तो इंडियन मस्टर्ड होगा। या फिर ऐसे क्वेश्चन लगता है what is the botanical name of Indian mustard, तो ब्रेसिका जुनिका। सो आप ये याद रखिएगा ब्रेसिका जुनिका इंडियन मस्टर्ड का बोटानिकल नेम है। और चलिए अगली बात करते हैं हम ब्रेसिका निग्रा। देखिए black mustard use of condiment purpose, condiment purpose के लिए जो हम यूज़ करते हैं ब्रेसिका निग्रा, जो ब्लैक मस्टर्ड के नाम से भी जानते हैं। और बात करते हैं इथियोपियन मस्टर्ड की। देखिए इथियोपियन मस्टर्ड का जो बोटानिकल नेम होगा ब्रेसिका कैरिनाटा होगा। और अगली बात करते हैं तोरिया, most widely separate in the world. Question आ सकता है, आपको चार स्पीसीज देंगे और उसमें से पूछ लिया, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि most widely widely separate in the world, तो आंसर होगा ब्रेसिका रापा यानी कि तोरिया। तो याद रखिएगा ये दो पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक ये और एक ये। तो तारामीरा का जो बोटानिकल नेम होगा इरुका सटाइवा। सो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब वॉलंटियर आप याद रखना चाहे तो याद रख सकते हैं सभी, बट दो पॉइंट ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, की पॉइंट है ब्रेसिका जूनिका और एक ये, और आप अगर याद करना चाहें तो एक ये कर सकते हैं, बस मोर देन सफिशेंट है। और इसके सोविंग टाइम की बात करते हैं चलिए। और जो अक्टूबर है ये एक रबी क्रॉप है, तो तीन अक्टूबर से week of November first week, नवंबर के पहले सप्ताह तक इसकी हम बुआई कर देते हैं। चलिए अब बात करते हैं सीड रेट की। मेन क्रॉप के लिए अगर आप अपनी फील्ड में केवल सरसों ही बो रहे हैं एक हेक्टेयर के लिए, तो four to six K G per hectare बीज मोर देन सफिशेंट होगा। मिक्स क्रॉप जैसे वीट प्लस मस्टर्ड, तो Two to three K G per hectare के लिए सफिशेंट सीड रेट होगी। स्पेसिंग की बात करते हैं मस्टर्ड एंड राई, तो 45 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई 15 सेंटीमीटर। देखिए रो टू रो और प्लांट टू प्लांट वेरी करता है। इसी प्रकार तोरिया rapeseed 30 centimetre and 10 centimetre row to row और प्लांट टू प्लांट वेरी करेगा। इरिगेशन की चलिए बात करते हैं, टू इरिगेशन मोर सफिशेंट है, twenty to thirty centimetre water requirement. देखिए ये पॉइंट की पॉइंट है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मस्टर्ड के लिए वाटर रिक्वायरमेंट कितने सेंटीमीटर की ज़रूरत होगी, तो ट्वेंटी से थर्टी सेंटीमीटर वाटर रिक्वायरमेंट याद रखिएगा और अपनी नोटबुक में नोट कीजिएगा। करते हैं क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरिगेशन। सबसे पहले स्टेज होगी रोसेट स्टेज, जो 20 से 30 दिन बाद देखने को मिलती है। लगभग प्लांट के 2-3 लीव्स बाहर दिखाई पड़ती हैं, तो उस कंडीशन को हम कंसिडर कर सकते हैं। सो, इसका सिलिकुआ फॉर्मेशन स्टेज, देखिए सिलिकुआ क्या है, इसके फ्रूट को बेसिकली हम सिलिकुआ के नाम से जानते हैं। देखिए ये भी एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से पुटअप हो सकता है कि मस्टर्ड के फ्रूट को क्या कहते हैं, तो आंसर होगा सिलिकुआ। या फिर ऐसा भी आ सकता है कि सिलिकुआ किससे रिलेटेड है, तो आंसर मस्टर्ड होगा। सो, चलिए आगे बढ़ते हैं। वैरायटीज़ की बात करें, देखिए बेसिकली अगर वॉलंटियर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, but varieties exam point of view में I B P S F O ने कभी आज तक तो पूछी नहीं है। सो, चलो देख लेते हैं तोरिया। तोरिया के लिए टाइप नाइन और छत्तीस और संगम एम ट्वेंटी सेवन। ब्रा, ब्राउन सरसों के लिए देखते हैं बी एस सेवेंटी, पूसा कल्याणी। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, एक ही याद रखिएगा, पूसा कल्याणी किसकी वैरायटी है, तो Rapeseed. और बाकी तो आप पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। और हाँ ये दो दो तीन वैरायटी आप मस्टर्ड की यानी कि राई या लाहा के नाम से भी जानते हैं, रखिए Kranti, Varuna, Pusa bold. It is a very most important variety of mustard, Pusa bold. और चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक वैरायटी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मस्टर्ड हाइब्रिड पूसा जय किसान, इसे बायो 902 के नाम से भी जानते हैं। सो याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में कि मस्टर्ड की हाइब्रिड वैरायटी कौन सी है, तो पूसा जय किसान, जिसे बायो 902 के नाम से भी जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए बात करते हैं कनोला टाइप वैरायटी ऑफ गोभी सीजन। सो इसका आंसर होगा P G S H fifty one. देखिए मैंने पिछली वीडियो में जब हम सफोला के की पॉइंट डिस्कस कर रहे थे तो कनोला से एक क्वेश्चन था, उसमें सफोला था बेसिकली। सो यूज होता है कई बार exam point of view में डायरेक्ट क्वेश्चन पुटअप होता है कि कनोला किससे रिलेटेड है, तो वो होता है मस्टर्ड से। और एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में एक क्वेश्चन होता है सफोला किससे रिलेटेड है, तो वो होता है सफोला से, सॉरी साफ्लावर से। तो दो पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की बात करें तो हम sixty ratio thirty ratio thirty ratio twenty ratio ten, जो कि हम N P K S Z N प्रति हेक्टेयर से हम प्रति हेक्टेयर मोर देन सफिशेंट होगा। देखिए इसमें सल्फ़र डालने का जो बेसिकली सैफ्लोर बताया था कि सल्फ़र जो है एक ऑयल एक्यूमुलेटिव एलिमेंट है, तो सल्फ़र हमें देना काफ़ी ज़रूरी रहता है क्योंकि जो ऑयल का सिंथेसिस करता है वो सल्फ़र के द्वारा कुछ हद तक बढ़ जाता है। चलिए बात करते हैं इसकी यील्ड की। देखिए यील्ड जो होगा ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्विंटल प्रति हेक्टेयर। यील्ड इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बट वॉलंटियर याद रखना चाहे तो रख सकते हैं। Optimum moisture content for safe storage, देखिए आठ परसेंटेज, आठ परसेंटेज oil crop है, तो बेसिकली हम oil crop के लिए लगभग छः से सात परसेंटेज और दस से बारह सीरियल क्रॉप के लिए स्टोरेज के लिए रखते हैं, तो याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं A I C R P on oil seed was started on, so answer होगा 1967। देखिए इसकी फुल फॉर्म है all Indian coordinate research project, जो कि ऑयल सीड पर किया गया था, ये हुआ था 1967। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि सबसे पहला all Indian coordinate research project किस क्रॉप पर और कब हुआ था। सो इसी के साथ हमारा सेशन यहीं पर समाप्त होता है और हमारी वीडियो को एक लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको किस सीरीज़ के क्वेश्चन चाहिए। सो हम पूरी हार्डली कोशिश करेंगे कि आपकी डिमांड जो है फुलफिल हो सके। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और हमारी चैनल की लिंक अपने फ्रेंड में शेयर कीजिए ताकि उनका भी बेनिफिट हो सके। So thank you so much.